हे नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel the big bull 420 पर। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, हम अपने चैनल पर एक काफी अच्छा daily market analysis video upload करते हैं, जिसमें हम बात करते हैं Nifty, BANKNIFTY कुछ स्टॉक्स के बारे में कि कल हमें मार्केट में किन अच्छे लेवल्स पर अच्छा मूवमेंट देखने को मिल सकता है। आज का मार्केट काफी धांसू रहा। वीडियो को चालू करने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है भाई, तो सबसे बड़ी गलती तो यहां कर दी, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन हिट कर दीजिएगा, वीडियो को अभी से लाइक कर दो, काफी ज्यादा मजा आएगा। इसी के साथ daily Monday to Friday morning 9 बजे से दिन में 3 बजे तक आपके साथ लाइव में रहते हैं। इसी चैनल पे मैं लाइव आता हूं, मेरा नाम मयंक है, तो आपको मेरे साथ जुड़ के काफी ज्यादा मजा आएगा। आगे बढ़ते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना इसलिए काफी ज्यादा जरूरी हो जाता है कहीं ना कहीं। Nifty की बात करते हैं, Nifty को थोड़ा सा डे टाइम फ्रेम पर समझते हैं। देखिए Nifty में पूरे दिन मार्केट कहीं ना कहीं नीचे आते रहा, एट द एंड मार्केट में ऊपर एक चढ़ गया, लास्ट में मार्केट Nifty का ऊपर चढ़ गया। पिछले 3 दिन का मार्केट, अ, इसी रेंज में दिख रहा है, ये देखिए ये लेवल है, ये लेवल है। मार्केट अब इन लेवल्स को कहीं ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन करता है तो फिर मार्केट में उस साइड का मूवमेंट देखने को मिल सकता है। इसी को 15 मिनट टाइम फ्रेम पर देखने का ट्राई करूंगा Nifty 50 में क्या सिनेरियो है। सो ठीक है, ये एक कितने रेंज का बन रहा है, 17,800 से 17,640 समथिंग है, ठीक है। ये इतने पॉइंट में मार्केट हम लोगों को बंधा हुआ दिख रहा है Nifty 50, ठीक है। सो कहीं ना कहीं देखो, मैं आपको एक सजेशन देता हूं अच्छा सा कि आप क्या कर सकते हैं मार्केट में कि कहीं 17,800, ये रहा 17,800, और मैं आप लाइक वैसे तो अपनों को ये लेवल देखना चाहिए, ठीक है, वैसे तो अपनों को ये लेवल देखना चाहिए, यस है ना, लेकिन कहीं ना कहीं पिछले कुछ समय में, आ, कितनी तारीख की बात है ये, अगर मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहूँ कि भैया 25 अक्टूबर को मार्केट ने ओपन दिया और वहीं से विक भी नहीं बना, डायरेक्टली मार्केट सेलिंग में आया, तो कहीं ना कहीं 17,810 तक के लिए अपन मार्केट में रुकेंगे, क्योंकि ये एक सेलिंग, यहाँ सेलर बैठा है, यहाँ से अगर सेलिंग आया है ना तो कहीं ना कहीं ये बैठा है और बड़े टारगेट्स के लिए बैठा है। कहीं मार्केट वापस भी यहाँ आएगा तो जो सेलर्स है वो यहाँ से प्रेशर कहीं ना कहीं आपको मार्केट में दिखा सकते हैं, याद रखिएगा। सो, अगर मार्केट क्या करता है 17,810 का लेवल ब्रेकआउट करता है तो कहीं ना कहीं मैं सी में एंट्री लूंगा, कॉल साइड में मैं जाने में इंटरेस्टेड रहूंगा, क्योंकि मार्केट में बड़ा पैसा बन सकता है। मार्केट इतने समय से जो कर रहा था डाउन देन अप देन जितना नीचे आता है वापस अप जाता है, लेकिन इस बार क्या हो गया ये स्विंग नहीं तोड़ पाया था, ठीक है। अपन मार्केट में बेरिश क्यों बने, मार्केट प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग ये सिनेरियो अपना ब्रेक नहीं कर पाया था। मैं इसे क्या बोलते हैं भैया, मार्केट अपना हायर हाई जो था इस बार ब्रेकआउट नहीं कर पाया था, तो अपन पुट में बनते हैं। पुट में कब बनते हैं, मिनिमम अपनों को ये स्विंग टूटना चाहिए, इसे क्या बोलते हैं हायर लो। क्या मार्केट हायर लो तोड़ पाया आज? द आंसर इज नो। तो मार्केट अभी रुका हुआ है, अभी मार्केट में वही सीन है, या तो ये स्विंग या ये स्विंग प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग, या तो मार्केट क्या करे 17,810 का लेवल ब्रेकआउट करे या मार्केट 17,640 का ब्रेकआउट ब्रेकडाउन करे डाउन साइड में, तो मैं मार्केट में कहीं ना कहीं सेलिंग बाइंग में बनूंगा। आई होप गाइस आपको Nifty का एनालिसिस काफी अच्छा लगा होगा। प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग एक ट्रेंड लाइन की बात कर लेता हूं भैया, कौन सा ट्रेंड लाइन काफी अच्छा आपको दिख रहा है सर। सो कहीं ना कहीं ये एक रिस्पेक्टिव ट्रेंड लाइन मुझे Nifty 50 में अभी दिख रहा है। कितनी तारीख से खींच रहा है ये, बीस अक्टूबर से जो है आज का भी स्विंग मैंने जोड़ लिया है तो ये एक ट्रेन लाइन Nifty फिफ्टी का काफी अच्छा स्ट्रॉन्ग यहाँ दिख रहा है। अब अगर मैं एक इसी ट्रेन लाइन को इस प्रकार खींचने का ट्राई करूं तो क्या ये रिस्पेक्टिव है? ठीक है, द आंसर इज यस, बिल्कुल रिस्पेक्टिव है। लेकिन क्या हो रहा है कि देखिए यहां आया सेलिंग, यहां से वापस बाइंग आया, बाइंग आया, बीच में से मार्केट रिटर्न हुआ, तो कहीं ना कहीं इस ट्रेंड लाइन का अपर साइड का ट्रेंड लाइन थोड़ा सा कमजोर है। सो हाल फिलहाल में डाउन साइड की ट्रेंड लाइन की रिस्पेक्ट है। याद रखिएगा क्या होगा मार्केट में, अगर डाउन साइड का ट्रेंड लाइन टूटता है, सत्रह छह सौ चालीस लेवल टूटता है, शार्प सेलिंग का पूरा सिनेरियो बन सकता है। रीजन, प्रीवियस स्विंग टूटेगा, प्रीवियस स्विंग जो बना है ना वो काफी अच्छा ब्रेकडाउन होगा। मार्केट अपना एक ट्रेंड मूवमेंट जो रहता है, अपन क्या बोलते हैं, higher high higher low, lower low lower high. So कहीं ना कहीं मार्केट ये वाला स्विंग तोड़ देगा और ये तोड़ता है तो आपको पता है कि मार्केट अपना ट्रेंड चेंज करेगा। ठीक है, अभी मार्केट क्या कर रहा है, इस प्रकार चल रहा है अप एंड अप, लेकिन मार्केट ने क्या करा, अभी ये वाला स्विंग नहीं तोड़ पाया, ये वाला स्विंग नहीं तोड़ पाया था लास्ट टाइम से। सो कहीं ना कहीं मार्केट इस पर्टिकुलर रेंज में है। ओके, याद रखिएगा। सो अगर मार्केट अपर साइड टूटता है, ये वाला स्विंग टूटता है, बाइंग है, ये वाला स्विंग टूटता है, सेलिंग है। आज एक और स्विंग बना दिया है, ठीक है ना। सो ये स्विंग्स काफी ज्यादा मार्केट में आपके लिए महत्व रखेंगे Nifty फिफ्टी के। चलते हैं BANKNIFTY को समझते हैं, BANKNIFTY में क्या हाल चाल हो रहे हैं, BANKNIFTY कैसा चल रहा है, थोड़ा सा BANKNIFTY को समझते हैं। <coughs> सो, ठीक है, ये BANKNIFTY का चार्ट है आपके सामने, इसी को थोड़ा सा डे टाइम फ्रेम पर लेके चलता हूं। वापस रिपीट कर दे रहा हूं, एक बार जल्दी से अभी लाइक कर दो अगर नहीं किया है। चैनल पे काफी अच्छा कमेंट आना चाहिए, इस वीडियो पे कैसा लगा आपके लिए, क्या हेल्पफुल था या नहीं था। ओके, सो देखिए Nifty बैंक की अगर मैं बात कर लूँ तो कहीं ना कहीं इसमें भी वही लेवल दिख रहा है, डाउन साइड का ये लेवल, अप साइड का ये लेवल। पिछले तीन दिन का मार्केट डे टाइम फ्रेम पर अगर मैं देखता हूं तो कहीं ना कहीं यहीं रुक चुका है। इससे पहले का क्या सिनेरियो चल रहा था, इससे पहले बिल्कुल आपको दिखेगा प्रॉपर फॉर्मेट दिखेगा, higher high higher low higher high. Market अभी साइडवेज जा चुका है। ठीक है, प्राइस एक्शन के बेस पे ज्यादा बात करता हूं, सो लाइक उसी पे चलेंगे, पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पर चलते हैं, लेवल्स थोड़ा सा ऑब्जर्व करते हैं कौन से लेवल ज्यादा अपने लिए महत्वपूर्ण है। क्या बात है, सुपर सॉलिड लेवल देखने को मिल रहा है। सुपर एक रेजिस्टेंस था मार्केट का, इस रेजिस्टेंस से मार्केट ने सेलिंग दी थी। इकतालीस हजार पच्चीस का लेवल है, 41,025 अराउंड का लेवल है। राउंड लेवल के आसपास से मार्केट ने क्या किया था, एक स्टार बना के डोजी बना के रिटर्न हुआ था। अगले दिन मार्केट एक बहुत अच्छा गैप अप होता है, कहीं ना कहीं जहां से स्टार का रिटर्न हुआ था, मतलब एक कैंडलस्टिक पैटर्न बना के मार्केट रिटर्न हुआ था, जहां से रेजिस्टेंस लिया था वहीं आके मार्केट ने अपनी लास्ट कैंडल क्लोज करी पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम की। ओके, सो क्या हो गया, रजिस्ट हो गया, सपोर्ट गया। मार्केट का कौन सा स्ट्रॉन्ग लेवल यहां सामने आ रहा है, इकतालीस हजार पच्चीस का लेवल है। मार्केट इसे ब्रेक डाउन करता है। मैं एक पुट साइड में छोटे से स्टॉप लॉस, देखिए स्टॉप लॉस जितना ज्यादा छोटा होगा आपकी मार्केट में उतना ज़्यादा रिस्क लेने की कैपेसिटी बढ़ती जाएगी, ठीक है? समझना इस चीज़ को, जितना ज़्यादा स्टॉप लॉस छोटा होगा उतना ज़्यादा मार्केट में रिस्क लेने की कैपेसिटी बढ़ती जाएगी। मतलब अगर मान लो लाइक मान लीजिए मैं एक 10 पॉइंट का लॉजिकल स्टॉप लॉस ढूँढने में एक क्या कहते हैं, मैं एक अपने आप को रखता हूँ कि हाँ मैं 10 पॉइंट का स्टॉप लॉस ढूंढ सकता हूँ मार्केट में, तो कहीं ना कहीं और एक स्टॉप लॉस होता है 50 पॉइंट का, ठीक है। सो अगर मैं 10 पॉइंट के स्टॉप लॉस ले सकता हूं मार्केट में, ढूंढ सकता हूं, मेरे में कैपेबिलिटी है कि मैं 10 पॉइंट का लॉजिकल स्टॉप लॉस मार्केट में ढूंढ के ट्रेड करूं, तो कहीं ना कहीं ये 10 पॉइंट का स्टॉप लॉस मुझे पांच अपॉर्चुनिटी देता है कि भाई तू पांच बार जो है अगर इस 50 पॉइंट के स्टॉप लॉस के कंपेरिजन में, ठीक है ना। सो कहीं ना कहीं छोटे स्टॉप लॉसेस आपको थोड़ी आजादी देते हैं मार्केट में कि हाँ आप थोड़े ट्रेड भी कर सकते हो अच्छे से। सो कहीं ना कहीं पहले इस चीज में आपको थोड़ा प्रॉपरली नॉलेज होना चाहिए कि हाँ छोटे स्टॉप लॉसेस किस प्रकार ढूंढ पाए, ठीक है। ये बात चलती रहेगी, इससे पहले अपन थोड़ा सा और समझ लेते हैं कि भैया 41,025 का लेवल आपके लिए ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, 41,025 अराउंड का ये लेवल आपके लिए ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। ब्रेकडाउन होता है, इसमें वही सीन है, स्विंग टूटेगा डायरेक्टली अपन मार्केट में सेलिंग में बनेंगे। अब अपर साइड कौन सा है, इकतालीस हजार पांच सौ पैंतीस, forty one thousand five hundred and thirty five का राउंड लेवल भी है 41,500, तो कहीं ना कहीं उसके ऊपर ही मैं मार्केट को सस्टेन होते हुए देखना चाहूंगा कि 41,535 एक बार टूटे, रिट्रेस वगैरह हो, छोटा स्टॉप लॉस बने, अपन एक सीई बाय में इंटरेस्टेड हो जाएंगे। ये हमारे लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण रहेगा। मार्केट का ट्रेंड अप है, मार्केट ने कुछ होल्ड लिया है, तो उसके चलते कहीं ना कहीं मार्केट अगर वापस इसे ट्रेंड कंटिन्यू करता है इकतालीस पांच सौ पैंतीस समथिंग 41,535 को ब्रेकआउट करता है, तो कहीं ना कहीं मार्केट में हमें काफी अच्छा बाइंग मूवमेंट देखने को मिल सकता है। और उसके बाद अगर ये मूवमेंट कहां तक कंटिन्यू हो सकता है, मैं भी आपको ये 42,000 की जगह राउंड लेवल है 42,000 देखने को मिल सकता है। अ, अभी हाल फिलहाल में BANKNIFTY जो है ऑल टाइम हाई के आसपास चल रहा है, ठीक है, लगभग आसपास चल रहा है, अपन ऐसा बोल सकते हैं, ओके। सो कहीं ना कहीं ये इंपॉर्टेंट लेवल है। बात रहती है कुछ ट्रेंड लाइंस वगैरह की, भैया कोई ट्रेंड लाइन वगैरह दिख रहा है तो वो चेकआउट कर लेते हैं, क्या यहाँ से कोई ट्रेंड लाइन चल रहा है, ठीक है, ये ट्रेंड लाइन चल रहा है, क्या ये ट्रेंड लाइन पीछे भी कंटिन्यू हो रहा है, बहुत बड़ा ट्रेंड लाइन है, देखिए, ठीक है। सो लाइक ये ट्रेंड लाइन तो फ्लोप है, या तो इसे यहीं से लगाएंगे, आज के दो स्विंग मिलेंगे, नहीं तो अपन क्या कर सकते हैं भैया, एक ट्रेंड लाइन इस प्रकार से लगा सकते हैं, ठीक है। कितनी तारीख का मार्केट है भैया, ट्वेंटी वन अक्टूबर के मार्केट से एक ट्रेंड लाइन खींचता हूं मैं, और आज के मार्केट को भी इसका सपोर्ट लेते हुए देख सकता हूं जहां तक मुझे दिख रहा है मार्केट में, ठीक है। एक रिस्पेक्टिव ट्रेंड लाइन है। अपर साइड में अगर एक जोन लगा तो क्योंकि सेकंड टाइम यहां से सेलिंग आया, अच्छा वाला सेलिंग आया, तो कहीं ना कहीं एक आपको यहाँ एक चार्ट पैटर्न बनता हुआ दिख रहा है। अब आपके लिए ये टास्क है कि भैया ये चार्ट पैटर्न कौन सा है, ये जो बन रहा है, ठीक है। ये चार्ट पैटर्न में अगर ये अपर साइड का लेवल टूटता है तो बाइंग आता है, ठीक है, इतना मुझे पता है। अब ये चार्ट पैटर्न कौन सा है ये भी मुझे पता है, लेकिन मैं आपसे पूछ रहा हूं क्यों, ताकि आपका नॉलेज इंक्रीज हो पाए, ठीक है। सो आई होप गाइस आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है प्लीज आपका एक कमेंट लाइक करना बनता है। चैनल पे नए हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कर दीजिएगा भैया, आपको डेली हमारे साथ जुड़ के कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा ही मिलेगा, ये मेरा वादा है। लाइव में जुड़िए मॉर्निंग 9 बजे से 3 बजे तक पूरे ट्रेडिंग सेशन में आपके साथ हम जुड़ते हैं। सो ठीक है, बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा, मस्त रहिएगा, सीखते रहिएगा।